मैं राहूल गांदी का भाशन सुन रहा था बोले भाशपा के राज में मिलना ही होगी अख लगी है मैंकाई में आठा भी पच्चिरवे लिटर बिगा दा पोले मैं गए मेया सुझो यह नहीं पता कि आठा लिटर बिगा दा या किलोई बिगा दा इन्हाने मुझे जलाना मैं आठा लाके के लिए पूरी लड़ाई लड़ता है मैं विश्वाद लाने आ रहा हूं मैंने नूरपूर के अंदर स्पी बठाया नूरपूर को पुलिस का जला बनाया अगली कैबलेट जैसे सरकार बनेगी अगली कैबलेट में नूरपूर को जिला का दरजा भी मिलेगा और डी सी आपका यहां पे बैटे मैं आपको विश्वाद लाने आए हूं मैं आपको विश्वाद लाने के लिए आहा हूं मैं अब नूरपूर छोड़के फद्पूर में आया हूं तो आप सब के आशीरवाद के साथ फदेपुर में फदे करने के लिए आया हूं और मैं विशुवाद रात हूँ आपको कि एक अलग स्थांट में हम जाना चाहे हैं यह नहीं कि फदेपुर में हमारे पास ले तर्द नहीं है बहुत बड़ी अलोग है आपको पर ए अब आपके बीच में आया हूं एक इत्यास लिखने के लिए हम सब कठे मिलकर इसकांपे लगेंगे और एक नया इत्यास लिखकर हम आगे बढ़ेंगे और फदेपुर का यह पंदरा साल का जो बन्वास है इसको सूद समेथ बूरा करेंगे और मैं आपको विशाज करने आया हूँ, एक आपसे सवाल भी पुछनए जाओं कि आज हमको कांगरिस को वोट क्यूं देना है किस लिए देना है कांगरिस को वोट को हुँँ, आज कांगरिस है खहां वहां राहूल गांदी चले हुए हैं कॉंग्रेस की यात्रा लेकर कहते हैं भारत जोडो यात्रा और पीछे लोग भारत कॉंग्रेस छोडो यात्रा में लेगी हैं कि मैं राहुल गांदी का भाशन सुन रहा था बोले भाजबा के राज में मिल्लाई होगी अहग लगी है में आटा भी पच्चीरवे लिटर भी गादा को लेगा मैं जो यह नहीं पता कि आटा लिटर भी गादा या किलोई भी गादा इनने मुल्क चलाना अहच के दिन में ज यह वो चुनाव है जो 37 साल के बाद रिवाज बनेगा 37 साल के बाद रिवाज बनेगा